हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे होम मेन्यू के अंतर्गत फॉर्मेट ऑप्शन में protect sheet and lock cell का उपयोग करना। Protect sheet and lock cell का उपयोग करना। चलिए पहले करते हैं, protect sheet पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ क्या होता है, protect sheet से हम अपनी sheet को protect कर सकते हैं, कुछ भी चेंज हम नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे हमने password डाल दिया, कोई भी password डालिए, ओके कीजिए, password डालिए, फिर से password डालना है, री एंटर करना है, ओके करेंगे तो ये password आपका यहाँ पे लग गया है, आप कहीं भी कुछ भी चेंज नहीं कर पाओगे। ऊपर आप रिबन पे देखोगे कोई भी ऑप्शन हाईलाइट नहीं है, क्योंकि आपकी जो sheet है वो protect हो चुकी है, कहीं भी कुछ भी चेंज आप नहीं कर सकते। हटाने के लिए क्या करना है, फॉर्मेट ऑप्शन पे जाना है, अनप्रोटेक्ट sheet पे क्लिक करना है, सेम password दोबारा से डाल देना है और ओके कर देना है। तो ये तो हुआ आपका password लगाने का। अभी एक नीचे ऑप्शन दे रखा है lock सेल। दोस्तों lock सेल का क्या फंडा है? lock सेल का मतलब ये होता है कि हम प्रोटेक्शन लगाएंगे तो हम कहीं भी कुछ भी चेंज नहीं कर पाते। मान लीजिए हम यूज़र को अथॉरिटी देना चाहते हैं कि भैया आप अनुमति देना चाहते हैं, आप इसके अंदर चेंजेस कर सकते हो, केवल चेंजेस कर सकते हो, बाकी सब जगह चेंज नहीं कर सकते। तो ये रेंज सेलेक्ट करके इनको हम lock सेल से टिक हटा देंगे। तो यहाँ से lock सेल से हमने टिक हटा दिया है, ये देखिए। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम protect sheet फिर से लगाएंगे। protect sheet पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे password फिर से डाल देना है, ओके करेंगे, सेम password फिर से डाल देना है, ओके कर देना है। तो ये आपका password यहाँ पे लग गया है। अब आप बाहर कोई भी जो सेल आपके lock थे वहाँ पे कोई चेंज नहीं कर पाएंगे। जो चेंज आपने सेलेक्ट करके अनलॉक कर दिए थे ये वाले, यहाँ पे आप कोई भी चेंज आसानी से कर सकते हो, केवल चेंजेस कर सकते हो, फॉर्मेट वगैरह कुछ भी चेंज नहीं कर सकते, ऊपर से कोई भी ऑप्शन हाईलाइट नहीं है, केवल चेंजेस कर सकते हो। चेंज करने के लिए ये सेल आपके बिल्कुल ओपन है। बाकी किसी भी सेल के अंदर जो सेल lock थे उनके अंदर कोई भी चेंजेस आप नहीं कर सकते, क्योंकि आपकी protect sheet जो है वो वहाँ पे एक्टिवेट है। एक्टिवेट तो यहाँ पे भी है, बट यहाँ पे आपको अनुमति दी है कि आप उसमें अनलॉक जो सेल हैं वहाँ पे चेंजेस कर सकते हो। अनलॉक cells के अंदर हम चेंजेस कर सकते हैं। अब हटाने के लिए क्या करेंगे, फॉर्मेट ऑप्शन पे चलेंगे और अनप्रोटेक्ट sheet पे क्लिक करके सेम password डाल देंगे जो हमने लगाया था, ओके कर देंगे। तो ये password आपका हट चुका है, अब कहीं भी कोई भी चेंजेस आप कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरीके से हम protect sheet का यूज करेंगे। अभी हम फिर से चलते हैं, एक बार protect sheet पे क्लिक करेंगे, नीचे ऑप्शंस दिए हुए हैं कि आप protect कर रहे हो sheet को, बट क्या-क्या आप यूज़र को अलाउ करते हो कि आ, वो उसमें क्या-क्या चेंजेस कर पाए। मान लीजिए हमने क्या कर दिया, फॉर्मेट सेल कर सकता है, फॉर्मेट कॉलम कर सकता है, इंसर्ट कॉलम कर सकता है, इंसर्ट रो कर सकता है। आप जिस जिस चीज़ पे password नहीं लगाना चाहते उन ऑप्शंस को यहाँ से क्लिक कर दीजिए कि हमें इन पे password नहीं लगाना है, इनको यूज़र कर सकता है।
उसके बाद यहाँ पे password डाल देना है और फिर से सेम password डाल के उसको ओके कर देना है। तो अब जो जो आपने वहाँ पे क्लिक किया था, चेक किया था, वो काम यहाँ पे करेगा, उसके अलावा कोई ऑप्शन काम नहीं करेगा। कहीं भी क्लिक कर लीजिए, मान लीजिए यहाँ पे क्लिक किया, इंसर्ट पे गए, यहाँ पे आप चेक करोगे इंसर्ट सेल हाईलाइट नहीं है, इंसर्ट sheet रो और कॉलम हमने अनुमति दी थी, वहाँ पे चेक किया था कि ये ऐड कर सकता है यूजर, प्रोटेक्शन लगी हुई है बट फिर भी हम कॉलम और रो ऐड कर सकते हैं। क्लिक करेंगे कॉलम ऐड हो जाएगा। उसी तरीके से हम फॉर्मेट भी कर सकते हैं। ये lock सेल है, ये अनलॉक सेल है, यहाँ पे हम चेंजेस भी कर सकते हैं, बट जो ये ये सेल जो है lock सेल है, वहाँ पे हम चेंजेस नहीं कर सकते, यहाँ पे हम चेंजेस नहीं कर सकते। जो हमने उसके अलावा जो ऑप्शन चेक चेक किए थे, पिक किए थे, जैसे फॉर्मेट सेल, इंसर्ट सेल करना, इंसर्ट कॉलम करना और फॉर्मेट कॉलम रो को फॉर्मेट करना। मान लीजिए हम यहाँ पे चेक करते हैं फॉर्मेट सेल ट्राई करके, तो यहाँ से मैंने क्या कर दिया, करेंसी में चेंज कर दिया, अकाउंट ये चेंज हो रहा है। बाकी एडिट हम कुछ कर नहीं सकते, चेंज नहीं कर सकते, हम फॉर्मेट वगैरह चेंज कर सकते हैं, रो कॉलम ऐड कर सकते हैं। चेंजेस हम केवल अनलॉक सेल में ही कर सकते हैं। ये अनलॉक सेल है तो यहाँ पे आप कुछ भी लिखिए कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ये सेल अनलॉक है। lock सेल पे तो हम केवल वही करेंगे जो हमने प्रोटेक्शन लगाते टाइम वहाँ पे जो है चेक किया था। हटाने के लिए क्या करेंगे, अनप्रोटेक्ट sheet पे क्लिक करेंगे, सेम password हम दोबारा से एंटर कर देंगे और ओके कर देंगे, तो ये password आपका हट गया है। अब कोई भी चेंजेस आप कर सकते हैं।